नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं Reasoning की शॉर्ट ट्रिक्स आपके लिए, जो आपके एग्ज़ाम में बहुत बेनिफिट देगी। तो सबसे पहले आता है अल्फ़ाबेट्स की बारी, जो बच्चे एग्ज़ाम में सबसे पहले पेज पे लिखते हैं, उनकी नंबरिंग करते हैं, तो अब वो भूल जाए नंबरिंग करनी। अब हम आपको ऐसी trick बताएंगे जिससे आपको ये माइंड में ही याद हो जाएंगे कि कौन सा कौन से नंबर पे आता है। तो गाइस देखो, स्टार्ट करते हैं भाई। जैसा कि ए, ए का तो आप सभी को पता होगा गाइस कि वन पे आता है, बी का भी सभी को पता होगा टू पे, ठीक है भाइयों। तो सी का लेते हैं हम, सी का भी वैसे पता होता है मोस्टली, पर फिर भी हम बताते हैं। सी को हम जैसे डिनोट करें हम वन टू थ्री, तीन डंडों से बना है, तो डी आता, सी आता है तीन पे। तो भाई अगला आता है आपका डी। डी को देखें one two three four, four डंडों से बना, तो डी आ गया फोर पे गाइज। ई का भी one two three four five, E आता है फाइव पे। एफ को हम देखें इस एंगल से, तो भाई जो एफ का ये नीचे का इसको जोड़ दें तो छः बन जाता है, तो एफ आता है सिक्स पे। जी को देखें हम ऐसे, ये जो नीचे का ऐसे होता है सेवन, सेवन से डिनोट करता है, जी आ गया भाई सेवन पर। एच को देखें हम ऐसे, भाई ऊपर एक डंडा एक ऊपर एक डंडा, आठ बन गया, तो एच आता है आठ पे। आई, I know, I know सभी बोलता है, I know I know, तो I know पे ही आता है गाइज, इसका तो कोई वो नहीं है। जे, भाई जे का थोड़ा अलग है याद करने का तरीका। जे को हमने बनाया कुछ अलग तरीके से। जे फोर होता है जोकर, जैसे कि हम सबको पता है जे फोर होता है जोकर, और, और भी होते हैं, हमने जोकर लिया। तो भाई जोकर, डंडा और जीरो, क्या बन गया शुरू के दो वर्डों से टेन, तो जे आता है टेन पर, ठीक है गाइस। और के का हमने बनाया है कुछ इस तरीके से, ये दो डंडों से, तो भाई के थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा, तो के होता है इलेवन पर। वैसे इन दो डंडों से पता चल जाता है कि इलेवन बन रहा है। और ट्वेल्व होता है बारह, ये आपका वन और टू, ट्वेल्व आ गया बारह पर। अब आए हम एम की बारी। एम को हम थोड़ा ऐसे बनाएं स्मॉल अल्फ़ाबेट में, तो भाई उल्टा थ्री बन रहा है, तो ये आता है थर्टीन पर। एन को स्मॉल में बनाए हम तो एन ऐसे लिखा जाता है। ये भाई आपको देखे इसको रिवर्स करके, तो ये फोर से डिनोट करता है, तो ये आता है फोर्टीन पर, ठीक है गाइस। और ओ का अभी आपको बताते हैं हम, अभी चलते हैं हम पी पे। ओ का थोड़ा है आपको याद करने के लिए डिफ़िकल्टी होगी। पी, पी को हम रिवर्स करेंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, तो भाई ये होता है सोलह पे, छः से डिनोट करते हैं। क्यू, स्मॉल क्यू कैसे लिखते हैं गाइस हम, ऐसे लिखते हैं। ये बन गया हमारा सेवन से डिनोट कर रखा हमने, तो ये सेवन हो गया। क्यू आता है सेवनटीन पर। तो आगे चलते हैं अठारह, अठारह पे कह रहा हूँ, आगे चलते हैं आर पर। आर आता है भाई अपना अठारह पे, इसको हमने ऐसे डिनोट किया है।
आर तो इसको हम ऐसे जोड़ दें तो कुछ शेप आठ की बनती है तो ये हो गया अठारह। उन्नीस, एस को कैसे लिखते हैं हम? ऐसे। इसको ऐसे काट दें बीस से, आपको पता है ऐसे भी लिखा जाता है एंड का शो। तो ये बन गया नाइन नाइन होता है तो उन्नीस पे। टी टू तो ट्वेंटी और यू का बाद में बताएँगे। वी पे आते वी के दो डंडे तो ये होता है बाईस पे। डब्लू वही अपना तीन तीन से डिनोट है तो ये आ गया तेईस पे। X one two three four four डंडे ट्वेंटी फोर और जेड का सभी को पता होता है छब्बीस और वाई का भी सबको पता होता है पच्चीस। तो गाइज अब बचा सिर्फ यू और ओ। यू और ओ आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि इन्हें कहीं से डिनोट नहीं किया जाता। वैसे एम और एन का पता चल गया तो एम एन एन का शायद आपको पता चल गया चौदह, तो भाई एन के बाद ही तो आता है वो, तो भाई फिफ्टीन हो गया। और टी का आपको याद हो गया, यू वी का याद हो गया, तो यू तो कहीं नहीं गया, टी के बाद यू तो ट्वेंटी वन। और ये थी गाइज आज की ट्रिक छोटी सी, आई होप आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और नेक्स्ट वीडियो में हम लेके आएंगे इनके अपोजिट लेटर आपको याद करने, जैसे कि ए टू चैड हो गया अपोजिट, बी से वाई, बी वाई बाय हो गया। तो ऐसे पूरी ट्रिक बना रखी है, नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं आपको। और थैंक यू गाइज।